नमस्कार, आज मैं आपको दान क्या है, श्रीरामचरितमानस के अनुसार सबसे बड़ा पाप और पुण्य क्या है, कौन सा दान सबसे बड़ा दान कहलाता है और दान के बारे में कुछ अन्य बातों के बारे में बताने जा रही हूँ। दोस्तों, किसी भी प्रकार की इच्छा ना रखते हुए दूसरों की सेवा करना सच्चा दान माना जाता है। अगर हम किसी को कोई वस्तु दे रहे हैं लेकिन देने का भाव अर्थात इच्छा नहीं है तो वह दान झूठा हुआ, उसका कोई अर्थ नहीं। और धन के रूप में दान देना ही केवल दान नहीं, प्रत्येक सत्कर्म भला कर्म दान है। प्यासे को जल पिलाना दान है, रोगी को औषधि देना, भूखे को अन्न देना, दुखी को प्रोत्साहन का एक शब्द कहना दान है, मार्ग पर पड़े कांटे या कांच के टुकड़ों को हटाना दान है, दया भाव रखना, प्रेम भाव रखना भी दान है, दूसरों को उनकी गलतियों के लिए क्षमा कर देना भी दान है, दुखी लोगों के प्रति सहानुभूति रखना, उनके कल्याण के लिए प्रार्थना करना धन दान से भी बढ़कर है। मतलब दोस्तों, जिससे जरूरतमंदों और दुखियों के कष्टों का निवारण होता है उसे दान कहते हैं। अन्न दान, वस्त्र दान, जल दान, विद्या दान, अभय दान, गोदान, धन दान, ये सारे दान इंसान को पुण्य का भागी बनाते हैं। आज के समय में अंग दान का भी विशेष महत्व है। दोस्तों, किसी भी वस्तु का दान करने से मन को सांसारिक आसक्ति यानी मोह से छुटकारा मिलता है। हर तरह के लगाव और भाव को छोड़ने की शुरुआत दान और क्षमा से ही होती है। श्रीरामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है, परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। सामान्य शब्दों में सबसे बड़ा पाप दूसरों का अहित करना है, दूसरों को कष्ट देना है और किसी जरूरतमंद व्यक्ति की बिना किसी स्वार्थ के मदद करना यानी परोपकार करना सबसे बड़ा पुण्य है। अब जानते हैं कि कौन सा दान सबसे बड़ा दान कहलाता है। दोस्तों, दो दान है जो एक दूसरे के पूरक हैं और सबसे बड़े दान हैं। एक श्लोक के अनुसार अन्नदानम परम दानम विद्यादानम अतः परम अन्नेन क्षणिका तृप्तिः यावत् जीवम च विद्या। अर्थात अन्न दान परम दान है, पर विद्यादान उससे भी श्रेष्ठ है, क्योंकि अन्न से क्षणिक तृप्ति ही होती है, पर विद्या से जब तक जीव जिंदा है तृप्ति होती रहेगी। और विद्यादान को ना तो कोई चुरा सकता है और ना ही नष्ट कर सकता है, बल्कि ये बढ़ता ही है।
और दोस्तों, एक व्यक्ति को शिक्षित करने से हम उसे भविष्य में दान देने लायक बना देते हैं, जो दूसरों के लिए कुछ कर सकता है, आत्मनिर्भर बन सकता है। ऋग्वेद में भी ज्ञान दान को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। ज्ञान को जितना बांटा जाए यह बढ़ता ही है, लेकिन सब लोग तो विद्या दान नहीं कर सकते, तो वो सब कैसे दान करें? दान का पुण्य अवसर तो सबको मिलना चाहिए। महाभारत में यक्ष युधिष्ठिर वार्ता में यक्ष पूछता है, ऋषियों ने स्थिरता किसे कहा है, धैर्य क्या कहलाता है, स्नान किसे कहा गया है, दान किसे कहते हैं? युधिष्ठिर उत्तर देते हैं, अपने धर्म में स्थिर रहना ही स्थिरता है, इंद्रिय निग्रह धैर्य है, मन के विकारों का त्याग करना स्नान है और प्राणियों की रक्षा करना दान है। मनुष्य, जानवर सभी प्राणियों की रक्षा करना दान है। मतलब दोस्तों, अवसर के अनुसार मदद करें जिससे जीव रक्षा हो। कोई ठंड से मरा जा रहा है तो कंबल ही उसका जीवन रक्षक है। कोई किसान, व्यापारी कर्ज से परेशान होकर अपनी जान लेने को तैयार है तो अपने सामर्थ्य के अनुसार अर्थदान से उसका जीवन बचाएं। बेरोजगार के लिए रोजगार का प्रबंध करें। कन्यादान भी बड़ा दान है, एक बार अपने जीवन में अवश्य करना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों की मदद के लिए जरूर आगे बढ़ें जो गरीबी के कारण अपनी बेटियों का विवाह नहीं कर पाते। इसके अलावा किसी गरीब के बच्चे को शिक्षा दिलवाना, अपने अनुभवों से किसी व्यक्ति को जीवन की सही दिशा देना, भटके हुए को सही रास्ता दिखाना, जिससे वह अपना अपने परिवार का कल्याण कर सके। अगर आप किसी को जीवन दान देते हैं तो इससे बड़ा दान लेने वाले के लिए कोई नहीं होगा। आज के समय में अंग दान समाज की जरूरत है। जो दान किसी के प्राणों की रक्षा करे उससे उत्तम और क्या हो सकता है। हमारे शास्त्रों में ऋषि दधीचि का वर्णन है, जिन्होंने अपनी हड्डियां तक दान में दे दी थी। कर्ण का वर्णन है, जिसने अपने अंतिम समय में भी अपना स्वर्ण दंत याचक को दान दे दिया था। तो दोस्तों, अवसर पर की गई मदद सबसे बड़ी मदद है और जरूरत के अनुसार दान सबसे बड़ा दान है, जिससे प्राण रक्षा हो। चलिए अब दान देते वक्त कुछ ध्यान रखने वाली बातों के बारे में जानते हैं। दान के लिए व्यक्ति की पात्रता सबसे जरूरी नियम है। दान ऐसे व्यक्ति को देना चाहिए जो इसके योग्य हो। दान हमेशा किसी जरूरतमंद को देना चाहिए जिससे वह संतुष्ट हो सके।
यदि आप किसी अपराधी को धन देंगे तो वह इसका दुरुपयोग अपराध करने के लिए कर सकता है, लेकिन यदि आप किसी गरीब या रोगी व्यक्ति को धन देते हैं तो वह उस पैसे से अपने खाने पीने या दवा खरीदने आदि के लिए पैसों का उपयोग करेगा। भूखे व्यक्ति के लिए भोजन के दान का महत्व है, लेकिन जिसका पेट भरा हुआ है उसके लिए भोजन का महत्व नहीं है। गरीब, रोगी, असहाय, अनाथों, लूले, लंगड़ों, अंधों और विधवाओं को दान दीजिए। अगर दान ब्राह्मण को करना हो तो ध्यान रखें कि ब्राह्मण सात्विक, सदाचारी तथा भगवान का भक्त हो। कुसंस्कारी ब्राह्मण को दान देना निष्फल होता है। दोस्तों, स्नेह, प्रेम, सेवा और प्रिय वचन से दान किया जाता है। कहा गया है कि दानी को दान देने में अहम नहीं पालना चाहिए, बल्कि उसे अपना परम सौभाग्य मानना चाहिए कि हमारा दान स्वीकार करने वाला कोई सुपात्र मिला है। दान देने का अवसर प्रदान करने वाले व्यक्ति का भी धन्यवाद कीजिए। कभी भी किसी की अमानत दान के तौर पर नहीं देनी चाहिए। जो व्यक्ति पत्नी, पुत्र और परिवार को दुखी करते हुए दान देता है वह दान पुण्य प्रदान नहीं करता। दोस्तों, दान देने के बाद अफसोस या पश्चाताप नहीं करना चाहिए। शुद्ध भावना से दान दीजिए। दान गुप्त रूप से दीजिए, उसका प्रचार मत करें। एक हाथ से दिए दान का पता दूसरे हाथ को भी नहीं लगने देना चाहिए। अच्छी चीजें दान करें जैसी आप खुद इस्तेमाल करते हैं। फटे मैले कपड़े, जूठा बासी भोजन दान ना करें। लोभ, लज्जा, डर कर, किसी के दबाव में आकर क्रोध में दान ना करें। अपनी इच्छा से खुश होकर दान करें। बाहरी व्यक्ति को दान देने से पहले ये विचार कर लें कि कहीं आपके परिवार में कोई अभाव में तो नहीं है। पहले अपने ऊपर आश्रित की व्यवस्था करें, तब दान करें। आपका कोई सच्चा मित्र या कोई रिश्तेदार खराब स्थिति में हो तो उनकी मदद करें। दोस्तों, देना तो हमें प्रकृति रोज ही सिखाती है। सूर्य अपनी रोशनी, फूल अपनी खुशबू, नदियां अपना जल, इसके बावजूद ना तो सूर्य की रोशनी कम हुई, ना फूलों की खुशबू, ना नदियों का जल। इसलिए दान एक हाथ से देने पर अनेक हाथों से लौटकर हमारे पास ही वापस आता है। बस शर्त यह है कि निस्वार्थ भाव से दूसरों की भलाई के लिए किया जाए। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।